मेरे प्यारे देश्वासियों, मन की बात में इस भार भी हमने धेर सारे विश्यों पर बात की, हर बार के तरह एक महेने बाद हम फिर मिलेंगे, लेकिन 2022 में हर नई शुरुवात अपने सामर्थों को पहचानने का भी एक अवसर लाती हैं, जिन लक्षों की पहले हम कलपना भी नहीं करते थे, आदेश उनके लिए प्रयास कर रहा है, हमारी हां कहा गया है, छनशह कणस्रच चैव, विद्याम अर्थंच साधयर, छने नस्टे कुतो विद्या, कणे नस्टे कुतो धरम, यानि जब हमें विद्या अर्जित करनी हो, कुछ नया सिखना हो, करना हो, तो हमें हर एक छन का इस्तेमाल करना चाहिए, और जब हमें धन अर्जन करना हो, यानि उन्नती प्रगति करनी हो, तो हर एक कण का, यानि हर संसाधन का समुचित इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि च्ञड के नश्ट होने से विद्या और ज्ञान चला जाता है और कंड के नश्ट होने से धन और प्रगति के रास्ते बंद हो जाते हैं ये बात हम सब देशिवासियों के लिए प्रेना है हमें कितना कुछ सिखना है नई-नई innovations करने हैं नए नए लक्षा हसिल करने हैं, इसलिए हमें एक छण गवाए बिना लगना होगा, हमें देश को विकास की नई उचाई पर लेकर जाना है, इसलिए हमें अपने हर संसाधन का पूरा इस्तमाल करना होगा, एक तरह से आत्म निर्भर भारत का भी मंत्रा है, क्योंकि हम जब अपने संसाधनों का सही इस्तमाल करेंगे, उन्हें व्यर्थ नहीं होने देंगे, तभी तो हम लोकल की ताकत पहचानेंगे, तभी तो देश आत्म निर्भर होगा, इसलिए आईए, हम अपना संकल्प धोराएं, कि बड़ा सोचेंगे, बड़े सपने देखेंगे, और उन्हें पूरा करने के लिए जी जान लगा देंगे, और हमारे सपने केवल हम तक ही सिमित नहीं होंगे, हमारे सपने ऐसे होंगे, जिन से हमारे समाज और देश का विकास जुड़ा हो, हमारी प्रगति से देश की प्रगति के रास्ते खुले, और इसके लिए हमें आज ही लगना होगा, बिना एक शन गवाए, बिना एक कन गवाए, मुझे पूरा भरोसा है, इसी संकल्प के साथ आने वाले साल में देश आगे बढ़ेगा, और 2022 एक नए भारत के निर्मान का स्वनिम पुर्ष्ठ बनेगा,